हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज के इस video में मैं आप लोग के साथ में सादा ब्लाउज़ जो होता है उसकी फ्रंट पार्ट की कटिंग एंड स्टिचिंग शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर मैं इसे फ्रंट ओपन रखने वाली हूँ, इसलिए हुक आई की पट्टी के लिए हाफ हाफ इंच पर निशान लगाकर स्केल से मैं सीधी लाइन बना लूँगी। सादा ब्लाउज़ है ये, बहुत ही आसान तरीका आज आप लोग के साथ में शेयर करूँगी, तो एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अब यहाँ पर देखिए बैक पार्ट की कटिंग मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ, इसकी स्टिचिंग का वीडियो भी मैंने डाल दिया है, तो उसी का बैक पार्ट जो है वो मैं ले रही हूँ और पहले इसे रख कर मैं सभी निशान जो है इस तरह से बना लूँगी। बैक पार्ट की हेल्प से बहुत आसानी से आप फ्रंट पार्ट की कटिंग कर पाएंगे, इसीलिए मैं आपको इससे दिखा रही हूँ। और भी तरह से मैंने कटिंग एंड स्टिचिंग शेयर की है, तो अगर वो आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। अब यहाँ पे सारे निशान जो है मैंने इस तरह से लगा लिए हैं, आर्म होल के साइड से, साइड से और नीचे से। अब क्योंकि फ्रंट पार्ट जो है वो हाफ इंच और बड़ा लेना होगा हमें, तो यहाँ पर हाफ हाफ इंच पर निशान लगाकर एक सीधी लाइन बना लूँगी। तैयार मुझे चाहिए है 14.5 इंच, तो फ्रंट पार्ट जो है वो 16 इंच का मैं लूँगी। अब यहाँ से भी हमें एक्स्ट्रा लेना होता है साइड से, तो पहले मैं देखिए आर्म होल वाली जो लाइन है उसे स्केल से सीधा बना लूँगी। यहाँ से भी मैं इस लाइन को सीधा बना रही हूँ। अब इसके बाद में फिर से मैं बैक पार्ट रखूँगी और बैक पार्ट रखने के बाद में साइड से जो लाइन है उसे मैं इस तरह से बना रही हूँ सीधा। और उसके बाद में यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है हाफ इंच ऊपर की तरफ और नीचे एक इंच। तो पहले मैंने हाफ इंच लिया, फिर उसके बाद फिर से मैंने हाफ इंच लिया, तो इस तरह से एक इंच टोटल कमर के साइड मार्जिन लेनी है और हाफ इंच ऊपर चेस्ट के साइड में। अब इन निशानों को हमें मिला लेना है, तो बस इतनी ही एक्स्ट्रा मार्किंग यहाँ पर करनी होती है। अब इसके बाद में जैसे कि हमने बैक पार्ट में फिटिंग का निशान लगाया था साढ़े नौ इंच पर, तो वैसे ही साढ़े नौ इंच पर निशान लगाएंगे। और बैक पार्ट में डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन होता है, इसमें हमें दो इंच लेना होता है। अब यहाँ पर देखिए कमर का निशान लगाएंगे आठ इंच पर और इसके आगे देखिए डेढ़ इंच हम ले रहे हैं टक्स के लिए और उसके आगे दो इंच मार्जिन। इसी तरीके से आपको मार्किंग करनी है। ये थर्टी एट चेस्ट साइज़ के लिए मैं बता रही हूँ। अब यहाँ पर इन निशानों को हमें मिला लेना है और मिलाने के बाद में अब हम बाकी की मार्किंग करेंगे। तब सबसे पहले मैं आर्म होल के लिए निशान लगाऊंगी एक इंच पर और यहाँ से मैं ले रही हूँ सेंटर। सेंटर का निशान लगाने के बाद में इन निशानों को मिलाते हुए हम यहाँ पर फ्रंट आर्म होल का शेप दे देंगे। अब यहाँ से देखिए टक्स के लिए 3.8 इंच पर मैं निशान लगा रही हूँ। आप चाहे तो साढ़े तीन इंच पर भी लगा सकते हैं। ऊपर से डॉट पॉइंट ले रही हूँ, साढ़े दस है, हाफ इंच एक्स्ट्रा, ग्यारह इंच पर निशान लगाकर यहाँ से देखिए मैं इसे मिला लूँगी इस तरीके से।
अब क्योंकि देखिए मैंने डेढ़ इंच जो है टक्स के लिए लिया था तो डेढ़ इंच का हाफ हो जाएगा पॉइंट सेवन फाइव इंच, तो पॉइंट सेवन फाइव इंच इस तरफ और पॉइंट सेवन फाइव इंच इस तरफ में लेकर के और हम यहाँ पर लाइन इस तरह मिला लेंगे। अब इसके बाद में देखिए यहाँ से मैं नेक की लेंथ रख रही हूँ साढ़े छः इंच और उसकी चौड़ाई रख रही हूँ तीन इंच। फ्रंट नेक आप जितना लंबा चाहे उतना लंबा ले सकते हैं। यहाँ पर ये निशान लगाने के बाद में मैं क्योंकि यहाँ पर राउंड शेप दे रही हूँ तो यहाँ पे राउंड शेप मैं दे दूँगी। और अब इसके बाद में मैं यहाँ पर तीन इंच पर निशान लगाऊंगी और यहाँ पर भी मैं तीन इंच पर निशान लगाऊंगी। नेक से नीचे आपको तीन इंच पर निशान लेके इस तरफ में लगाना है। अब देखिए दो इंच आ रही है दोनों पॉइंट की दूरी, तो यहाँ पर भी दो इंच दूरी पर एक पॉइंट बनाकर मैं तिरछा उसे कमर के साइड मिला लूँगी। अब यहाँ से भी दो इंच पर एक निशान लगाना है, दोनों पॉइंट से देख लेंगे दो इंच पर है और उसके बाद में आर्म होल के साइड में उसे हमें मिला लेना है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि फोर टक्स वाला जो मार्किंग है वो हो चुकी है और इस तरीके से हमारा जो पफ है वो भी काफ़ी अच्छा बनने वाला है। अब यहाँ पर मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। लाइनिंग वाले फैब्रिक की कटिंग करने के बाद में मैंने मेन फैब्रिक की कटिंग कर ली है। लाइनिंग वाले फैब्रिक को मेन फैब्रिक के साथ में सभी साइड से स्टिच कर लिया है। अब इसके बाद में हमने जो फोर टक्स की मार्किंग की थी अब उसके ऊपर हम स्टिचिंग करेंगे। तो यहाँ पर पहले जो नीचे वाला टक्स है मैं उसे स्टिच कर रही हूँ और इसके साथ में देखिए जो नेक के नीचे वाला होता है उसमें भी आपको कम से कम हाफ इंच दबाते हुए स्टिचिंग करनी है और बाकी में आप वन प्रेशर फुट की मार्जिन लेते हुए स्टिचिंग कर लीजिएगा। इस तरीके से देखिए ये दोनों ही जो पार्ट्स है मैंने स्टिच कर लिए हैं। फ्रंट पार्ट के दोनों में ही मैंने फोर टक्स जो है वो बना लिए हैं। अब यहाँ पर मैंने ले ली है दो इंच चौड़ी पट्टी और अब मैं बनाऊंगी इसकी हुक की पट्टी। तो यहाँ पर जिस तरफ में हुक लगाना है उस तरफ में मैं इसे सीधे साइड में पहले स्टिच कर लूँगी। पहले हमें एक सीधी सिलाई लगा लेनी है और सीधी सिलाई लगाने के बाद में इसे हमें इस तरह से पलटना है और पलटने के बाद में पहले टॉप स्टिच ज़रूर कर लीजिएगा। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करने के बाद में इसके ऊपर टॉप स्टिच मैं कर लूँगी। टॉप स्टिच करने के बाद में अब देखिए हुक की जो पट्टी होती है उसे हमें पूरा पीछे के साइड में पलटना होता है। तो इस तरह से मैं इसे फोल्ड करूँगी और फोल्ड करने के बाद में स्टिच कर लूँगी। स्टिच जब ये हो जाएगी तो उसके बाद में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है नेक के साइड या नीचे कमर के साइड में उसे भी मैं कट कर लूँगी और कट करने के साथ ही ये हमारी हुक की पट्टी तैयार है। अब इसके बाद में मैं एक और पट्टी लेने वाली हूँ जो कि लगभग तीन इंच चौड़ी है। ये थोड़ी सी चौड़ी रहेगी हुक वाली पट्टी से और अब इसे जिस तरफ हमें आई की पट्टी बनाना है उस तरफ में मैं इसे स्टिच कर लूँगी। तो यहाँ पर इसे मैं पहले सीधा स्टिच कर रही हूँ। स्टिच करने के बाद में इसे देखिए इस तरह से मैं पलटूँगी और पलटने के बाद यहाँ से इस तरह से फोल्ड करूँगी और फोल्ड करके मैं इसे इस तरह से पीछे कर लूँगी और यहाँ पर थोड़ा एक्स्ट्रा फैब्रिक आप देख सकते हैं बाहर की साइड में आपका निकला हुआ होना चाहिए। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पहले फोल्ड कर लीजिएगा अच्छे से और फिर उसके बाद में इसे जो स्टिचिंग वाली लाइन है उसके ऊपर रखिएगा और फिर उसके बाद में स्टिच कर लीजिएगा। तो हुक आई की पट्टी मैंने लगा ली है। अब इसके बाद में कमर के साइड में मैं लगाने वाली हूँ पट्टी। तो ये लगभग ढाई इंच की पट्टी मैंने ली है और दोनों ही पार्ट्स में कमर के साइड में हमें इसे इसी तरह से लगानी है। इसका जो बैक नेक है वो मैंने लेस की हेल्प से बनाया था। बहुत ही सिंपल और ब्यूटीफुल नेक जो है इसका बन के तैयार हुआ था। उसका जो कटिंग एंड स्टिचिंग का वीडियो है वो भी मेरे चैनल पर अवेलेबल है, तो आप एक बार उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पर ये मैंने पट्टी लगा ली है। अब इसके बाद में यहाँ पर मैं एक बार स्टिच कर लूँगी और उसके बाद में उसे हम पूरा पीछे पलट कर एक बार पहले बड़ी स्टिचिंग कर लेंगे और फिर बाद में हम उसके ऊपर तुरपाई कर लेंगे। तो यहाँ से मैं इसे स्टिच कर रही हूँ, पूरा मैंने इसे स्टिच कर लिया है और स्टिच करने के बाद में हम यहाँ पर तुरपाई कर लेंगे। सेम तरीके से दूसरे वाले पार्ट में भी मैं पट्टी जो है वो लगा रही हूँ और सेम तरीके से उसके ऊपर भी हमें प्रेस स्टिच करना है और प्रेस स्टिच करके पीछे पलट कर और फिर स्टिचिंग करनी है, बाद में तुरपाई करनी है। तुरपाई करने से फिनिशिंग जो है वो ज़्यादा अच्छी लगती है। तो यहाँ पर इस तरह से कमर की पट्टी भी मैंने दोनों ही पार्ट्स में लगा ली है और इसके बाद में हम इसके जो कंधे हैं उन्हें ज्वाइन कर लेंगे। इसकी स्लीव में भी मैंने डिज़ाइन बनाई थी, उसका कटिंग एंड स्टिचिंग का वीडियो भी है, वो भी आप एक बार ज़रूर देखिएगा। अब यहाँ पर देखिए तिरछी बाईस पट्टी हमें लेनी है एक इंच की और इसे नेक के साइड में आ, स्टिच करना है। आप चाहे पाइपिंग लगा सकते हैं या चाहे पट्टी को पूरा पीछे की साइड पलट कर स्टिचिंग कर सकते हैं। मैं इस पट्टी को स्टिच करके पूरा पीछे की साइड पलटूंगी और फिर स्टिच कर लूँगी। इस तरह से दोनों ही नेक को मैं तैयार कर लूँगी। उसके बाद मैं कंधे जोड़ लूँगी और फिर उसके बाद में जो स्लीव मैंने तैयार की है उसे जोड़ लूँगी। तो इस तरीके से मैं सभी पार्ट्स को ज्वाइन करके इस ब्लाउज़ को तैयार कर लूँगी और फिर फिटिंग का जो मैंने निशान लगाया था वहाँ से फिटिंग कर लूँगी। तो इस तरह से देखिए मैंने नेक की पट्टी जो है वो स्टिच कर ली है। अब छोटे छोटे से यहाँ पे कट्स लगाएंगे, कट्स लगा के इसे पूरा पीछे के साइड में पलट लेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, ये है इसका बैक पार्ट और अब इसी के ऊपर हमें इसके कंधे जो है वो जोड़ने हैं। तो कंधे जोड़ने के लिए दोनों जो शोल्डर हैं उसे इस तरह से ज्वाइन करेंगे और पीछे वाले पार्ट की जो पट्टी है उसे इसके ऊपर रख कर स्टिच कर लेंगे। स्टिच करके जब हम उसे पलटेंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ में हमारे कंधे जो है वो ज्वाइन हो जाएंगे।
ये कंधे वगैरह मैंने ज्वाइन कर लिए हैं और आप देख सकते हैं इस तरह से मेरा जो बैक पार्ट है, फ्रंट पार्ट है, दोनों तैयार हो चुके हैं। हुक आई मैंने लगा ली है और यहाँ पे देख लीजिए कमर के साइड में पट्टियाँ भी मैंने लगा ली है और साथ में ही ये जो स्लीव है आप देख सकते हैं उसका डिज़ाइन मैंने कुछ इस तरीके से बनाया था। पहनने पर बहुत ही ब्यूटीफुल ये डिज़ाइन लग रहा था। आप एक बार इसे भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसका जो बैक पार्ट है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। मैंने कुछ इस तरह से बनाया था जिसमें सिर्फ मैंने लेस लगाई है और सिंपल सा नेक है, लेकिन उसके बाद भी जो बैक पार्ट है वो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.